जय श्री कृष्णा। आज हम करवा चौथ के दिन गणेश जी की कहानी सुनेंगे। करवा चौथ व्रत में सभी कथा कहानियों के साथ में गणेश जी की कहानी जरूर सुननी चाहिए। आइए गणेश जी की कहानी सुनते हैं। कहानी सुनने से पहले हमें बोलना चाहिए, सोना की सी चौकी मोतियों का हार, गणेश जी भगवान मेरे जीव का आधार। यह पांच बार बोलना चाहिए। उसके बाद कहानी सुननी चाहिए। आइए गणेश जी की कहानी सुनते हैं। एक गांव में एक अंधी बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। उसका बेटा दिहाड़ी मजदूरी करता था। वह दो समय जितना ही भोजन का प्रबंध कर पाता था। वे बहुत गरीबी में जीवन जी रहे थे। अंधी बुढ़िया माई गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह रोज नहा धोकर गणेश जी की पूजा पाठ किया करती, रोज सुबह शाम भोग लगाती। उसके बाद ही वह अन्न जल ग्रहण करती थी। तब एक दिन गणेश भगवान बुढ़िया माई की पूजा और सेवा से प्रसन्न हो गए। एक रात्रि में स्वप्न में आकर बुढ़िया माई से बोले कि अरे बुढ़िया माई, मैं तेरी पूजा पाठ से प्रसन्न हुआ, मैं तुझे एक वरदान देना चाहता हूँ, तू मांग, तुझे क्या चाहिए। तब स्वप्न में ही बुढ़िया माई बोली कि हे गणेश जी भगवान, मुझे मांगना नहीं आता। तो गणेश जी भगवान बोले कि बुढ़िया माई, तू अपने बेटा बहू से पूछ ले, मैं कल दोबारा इसी समय आऊँगा। ऐसा कहकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसे अपने स्वप्न वाली बात याद आई। तो उसने अपने बेटा बहू को गणेश जी के स्वप्न वाली बात बताई। तो बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ, तू तो धन मांग ले ताकि हमारी गरीबी दूर हो जाए। तो बहू बोली कि सासू माँ, आप तो पोता मांग लो ताकि मेरी गोद भर जाए और आपको भी पोते का मुंह देखने को मिल जाए। तब बुढ़िया माई मन ही मन सोचने लगी कि बेटा बहू तो दोनों अपने मतलब की बात कर रहे हैं। तब बुढ़िया शाम के समय घर के चबूतरे पर हमेशा की तरह आकर बैठ गई। उस समय वह बहुत उदास बैठी थी कि तभी उसकी पड़ोसन आई और पूछने लगी कि अरे बहन, आज तू उदास क्यों बैठी है? तो बुढ़िया ने उसे भी पूरी बात बताई। तो पड़ोसन बोली कि अरे बहन, मेरी मान, तू तो आंखें मांग ले ताकि तेरी बाकी की जिंदगी आराम से कट जाए। तेरे बेटा बहू तो खुद के मतलब की चीज मांग रहे हैं। ऐसा कहकर पड़ोसन चली गई। पड़ोसन के जाने के बाद बुढ़िया माई भी घर के भीतर आकर बैठ गई और मन ही मन सोचने लगी कि ऐसी क्या चीज़ मांगूं जिससे बेटा बहू भी राजी हो जाए और मुझे भी आंखें मिल जाए।
बहुत कुछ सोचने के बाद बुढ़िया माई रात्रि में भोजन खाकर सो गई। अर्धरात्रि में फिर से गणेश जी भगवान बुढ़िया के स्वप्न में आए और पूछने लगे कि अरे बुढ़िया माई, सो रही है या जाग रही है? बुढ़िया माई मांग, तुझे क्या चाहिए? तो बुढ़िया माई बोली कि हे गणेश जी भगवान, मैं सोने के कटोरे में पोते को दूध पीता हुआ देखना चाहती हूँ। यह सुनकर गणेश भगवान मुस्कुराते हुए बोले कि अरे बुढ़िया माई, तू तो कह रही थी कि तुझे मांगना नहीं आता, लेकिन तूने तो एक ही वरदान में अपने लिए, अपने बेटा बहू के लिए, सबके लिए मांग लिया। बुढ़िया माई, मैंने तुझे सब दिया और तथास्तु का वरदान देकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसके आंखों की ज्योति आ गई। घर में अन्न के भंडार भर गए और उसके दो कमरों का टूटा फूटा घर की जगह सुंदर नौखंडी मकान खड़ा था। तीन महीने के बाद बहू को भी गर्भ ठहर गया। नवे महीने में उसे सुंदर पुत्र पैदा हुआ। तब बुढ़िया माई ने अपने पोते को सोने के झूले में झूलते हुए देखा, सोने के कटोरे में दूध पीते हुए देखा। हे गणेश जी भगवान, जैसा सुख आपने बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। धन्यवाद।